Welcome to S P Shukla educate channel. अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल बटन पे क्लिक करना ना भूलें, जिससे हमारे सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस आप तक पहुँच।
Friends, welcome to all of you SP Shukla educate channel. कैसे हैं मित्रों, आशा करता हूं कि आप बहुत ही अच्छे होंगे। तो चलिए, जैसा कि आपको पता है, Indian geography and world geography के अंतर्गत हम डेली आपके बीच में 100 महत्वपूर्ण वन लीनियर क्वेश्चन आंसर पे बातें कर रहे थे। उसी परिप्रेक्ष्य में आज ये पार्ट नंबर थर्ड है, ये पार्ट नंबर तीसरा है, जिसमें हम आज भी लगभग 100 महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। इससे पहले कि हमारे चैनल पे ऐसे मित्र जो चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लें, जैसे कि इसी तरीके के जो भी महत्वपूर्ण वीडियो आपके एग्जामिनेशंस के लिए हैं वो आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। तो चलिए, पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर जैसा कि दिख ही रहा है, अच्छा प्रश्न है, पृथ्वी और सूर्य के बीच कौन से ग्रह स्थित हैं? तो ये आपका सूर्य है और इधर पृथ्वी है। सूर्य के बाद इधर जो है आप देखेंगे बुध है और इधर जो है शुक्र है। तो आपसे पूछ रहा है कि बीच में कौन से ग्रह स्थित हैं, तो ये बुध और शुक्र। तो एकदम सही जवाब होगा आपका बुध और शुक्र। दूसरा प्रश्न है, किन ग्रहों को सौर मंडल के आंतरिक ग्रहों की संज्ञा दी जाती है? तो बुध, शुक्र, पृथ्वी तथा मंगल को सौर ग्रह का आंतरिक ग्रह की संज्ञा दी जाती है। आंतरिक का मतलब क्या होता है? अंदर के ग्रह, अंदर के ग्रह की संज्ञा दी जाती है। किसको किसको? बुध, शुक्र, पृथ्वी तथा मंगल को। इसके बाद है इरी और, और इरी और इरी और इसको हटाता हूं, इरी और ऑन्टोरियो झीलों के बीच कौन सी विश्व प्रसिद्ध जलप्रपात स्थित है? यहाँ पर किसके किसके बीच की बात कर रहा है? इरी और ऑन्टोरियो झील के बीच की बात हो रहा है। किसके किसके बीच की बात हो रही है? इरी और ऑन्टोरियो झील के बीच कौन सी विश्व प्रसिद्ध जलप्रपात स्थित है? तो ये होगा आपका सही जवाब नियाग्रा जलप्रपात। अगला पॉइंट है, यूरोप से ऑस्ट्रेलिया जाने के लिए जाने वाले जलयान केप ऑफ गुड होप मार्ग से जाते हैं, जबकि वापसी वापसी पर ये स्वेज नहर जलमार्ग से गुजरते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि इसका सबसे बड़ा कारण है, जाते समय पछुआ पवनें अनुकूल होती हैं, लौटते समय इन पवनों से बचने के लिए ऐसा वो करती हैं। ग्रीन पीस क्या है? तो ग्रीन पीस ये पर्यावरण समर्थकों का अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। इसके बाद अगला पॉइंट है, वर्षा काल में किस समय वायुमंडल सबसे अधिक आर्द्र होता है? आर्द्र का मतलब क्या होता है? जब वर्षा काल का समय आप देखते हैं तो आप देखेंगे मौसम में क्या होता है, शुष्कपन होता है। शुष्कपन का मतलब क्या होता है? मौसम में थोड़ी सी नमी की मात्रा दिखती है। तो ये ऐसा कब आता है? आप देखेंगे प्रातः काल के समय। ऐसा कब होता है मित्रों? प्रातः काल, यानी जब सुबह सुबह होती है तो वहां पर ऐसी स्थिति बन जाती है और गर्मी बहुत तेजी से बढ़ जाती है। भारत में दक्षिण पश्चिमी मानसून का समय सामान्य कब से कब तक होता है? तो जून से सितंबर तक। भारत के मानसून का वर्णन करने वाला पहला अरब विद्वान कौन था? अल अलम सूदी। दक्षिण भारत में प्रवाहित होने वाली किस नदी को थाला एरिया आ, सबसे बड़ा है? थाला सबसे बड़ा है तो ये गोदावरी नदी का। ये जो है आपका क्या है? थाला एरिया जो है सबसे बड़ा है तो ये गोदावरी नदी का। कश्मीर की सिंधु और पामीर पठार के बीच विस्तृत पर्वत श्रृंखला को क्या कहा जाता है? काराकोरम श्रृंखला। अफ्रीका की नील नदी घाटी में निवास करने वाले कृषकों को क्या कहा जाता है? फेल्लाह। क्या कहा जाता है मित्रों? फेल्लाह कहा जाता है। चलिए अगला पॉइंट आपके स्क्रीन पर है। किसी मानचित्र पर अंकित वह कल्पित रेखा जो किसी विशेष अभिक्रिया का प्रदर्शन करने वाले बिंदुओं को जोड़कर बनाई जाती है, कहलाती है आइसोप्लीथीन, आइसोप्लीथ लाइन आइसोप्लीथ लाइन कहलाती है। आइए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। अच्छे अच्छे पॉइंट्स हैं मित्रों, बहुत ही अच्छे पॉइंट्स हैं। वन लीनियर की बात तो जरूर है, लेकिन वन लीनियर में ही आपको कम समय में बहुत सारे प्रश्न आपके तैयार हो रहे हैं। तो ये आप लगभग हजार क्वेश्चंस हैं, तो ये पूरे पार्ट 10 के 10 आप जरूर से जरूर देखिएगा। आइए देखिए, दोलन तरंगति सिद्धांत, the undulation and oscillation theory का प्रतिपादन सर्वप्रथम किसने किया? हरमन महोदय ने 1930 ईस्वी में। भारत की मोपलाज जनजाति कहाँ पाई जाती है? केरल राज्य में। पृथ्वी सूर्य के परितः अपनी कक्षा में लगभग किस गति से चक्कर लगाती है? तो अगर पृथ्वी की पूरी कक्षा की बात करेंगे तो देखिए इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, यानी एक लाख सात हजार एक सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, या कह सकते हैं तीन सौ पैंसठ से ही एक बटे चार दिन में एक अंश प्रतिदिन लगभग। दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन कब होता है? तो लंबा दिन जो है, सबसे लंबा दिन जो है दक्षिणी गोलार्ध की बात कर रहा है, लंबा दिन कब होता है? 22 दिसंबर के दिन सबसे लंबा दिन होता है। आगे अगले पॉइंट पर चलते हैं। छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? पारसनाथ। ताशकंद, समरकंद, बुखारा नगर किस देश में स्थित है? उज्बेकिस्तान में। कोचीन का जुड़वा नगर नगर है एर्नाकुलम। ज्वालामुखी पर्वत को कोटोपैक्सी कहाँ स्थित है? इक्वेडोर में। इक्वेडोर में। ग्रेनाइट की गणना किस प्रकार की चट्टानों में की जाती है? पातालीय आग्नेय शैल में। मेरियाना ट्रेंच किस तट के समीप स्थित है? फिलीपींस में। कहां पर? फिलीपींस में। भारत में प्रथम बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया गया था? दामोदर नदी पर। सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? तो देखिए सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी का नाम क्या है? सतलज नदी जो है सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। सुवा किस देश की राजधानी है? फिजी की। कोलंबिया का पठार किस देश में स्थित है? संयुक्त राज्य अमेरिका में। रेनडियर जंतु किस क्षेत्र से संबंधित है? ध्रुवीय प्रदेश यानी पोलर रीजन से। सितारों स्टार्स तथा पृथ्वी के बीच दूरी नापने का मात्रक कहलाता है प्रकाश वर्ष। लाइट का जो है लाइट ईयर जिसको कहते हैं, दूरी का बड़ा मात्रक है ये। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर, नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला प्रश्न क्या है? काजीरंगा पशु अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? असम में। एंडीज पर्वतमाला दक्षिण अमेरिका की सर्वोच्च चोटी है। एकांग एकांकागुआ श्री सेलम विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है? कृष्णा नदी पर। फिजियोग्राफी में किसका वर्णन किया जाता है? भूपृष्ठ के प्राकृतिक लक्षणों का। अफ्रीका के लेप ऑफ हे लेप ऑफ होप की खोज का श्रेय किस नाविक को जाता है? बार्थोलाम्यू डियाज को। बार्थोलाम्यू डियाज को। सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, थोड़ा सा ऊपर करते हैं तो आप देखिएगा क्वेश्चन क्या कह रहा है। सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय सूर्य का रंग लाल किस कारण से होता है? तो अन्य रंगों की तुलना में लाल रंग का प्रकीर्णन कम होने के कारण। भारत का मानक समय आईएसटी किस देश पर आधारित है? किस देशांतर पर आधारित है? बयासी अंश तीस मिनट यानी साढ़े बयासी अंश पूर्वी देशांतर पर। यूरोप का रोगी किस देश को कहा जाता है? तुर्की को। बुर्जिल तथा जोजिला दर्रे किस राज्य में स्थित है? जम्मू कश्मीर में। भारत में रेल मार्ग का सबसे बड़ा जाल किस राज्य में पाया जाता है? उत्तर प्रदेश में। उत्तरी अमेरिका की किस पर्वतमाला को महाद्वीपीय जल विभाजक कहा जाता है? रॉकीज पर्वतमाला को। किसको? रॉकीज पर्वतमाला को। इसके बाद है, यदि भारतीय मानक समय पूर्वाह्न 10 बजे हैं तो बानवे अंश पूर्वी देशांतर पर शिलांग का समय क्या होगा? दस बज के अड़तीस मिनट पूर्वाह्न हो जाएगा। जैसा कि आपको पता है एक मिनट में कितने अंश का अंतर आता है? एक अंश में चार मिनट का अंतर आता है। तो वहां से आप इस चीज को निकाल सकते हैं आसानी से, बाकी सिखाया भी गया है। एटक ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? एटक से नाम आता है इटली का, इटली में ही स्थित है। कहां पर स्थित है मित्र? इटली में। अगला पॉइंट है, तेल की अत्यधिक सम-, संभाव्यता युक्त रावा अपतट खंड कहाँ स्थित है? कृष्ण गोदावरी द्रोणी में। सूर्य से निकटतम तथा दूसरे नंबर पर क्रमशः कौन सा ग्रह है? बुध, मरकरी तथा शुक्र। एक प्रश्न आपसे पूछ रहा हूं जिसका जवाब आपको कमेंट के माध्यम से देना है। प्रश्न हमारा ये है, भोर का तारा किसे कहा जाता है? भोर का तारा किसे कहा जाता है? पहला पॉइंट, पहला क्वेश्चन, भोर का तारा किसे कहा जाता है? और दूसरा क्वेश्चन है, सबसे चलिए भोर का तारा किसे कहा जाता है, एक पहला प्रश्न। दूसरा प्रश्न, पृथ्वी की बहन, पृथ्वी की बहन किसे कहा जाता है? दूसरा प्रश्न, पृथ्वी की बहन। और तीसरा प्रश्न है, सबसे सुंदर ग्रह, सबसे सुंदर ग्रह किसे कहा जाता है या सबसे सुंदर ग्रह कौन सा है? सबसे सुंदर ग्रह कौन सा है? तीन क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूं, इस क्वेश्चन का जवाब मैं अगले पार्ट में आपको दूंगा, आपको जवाब देना है कमेंट के माध्यम से। आइए, नदियों के प्रदूषण की माप किस गैस की घुली हुई मात्रा से की जाती है? ऑक्सीजन की घुली हुई मात्रा से। मर मरकोसर बना है लैटिन अमेरिका के देशों के समूह से। मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले शेल के छोटे टुकड़ों के समूह को क्या कहते हैं? क्षुद्र ग्रह एस्टेरॉइड्स कहा जाता है। आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ।
अच्छा पॉइंट है, अच्छा प्रश्न है। बेल्जियम का एंटवर्प नगर किस वस्तु के व्यापार में विश्व का सबसे बड़ा केंद्र माना जाता है? हीरे के व्यापार में। अपनी धुरी पर सूर्य की ओर अधिक झुकाव के कारण किस ग्रह को लेटा हुआ ग्रह कहते हैं? यूरेनस अरुण को। सूर्य से बढ़ती हुई दूरी के अनुसार ग्रहों का क्रम है बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस, नेपच्यून, उसके बाद प्लूटो। जैसा कि आपको पता है प्लूटो जिसको यम भी कहा जाता था, अब इसको जो है जो है क्या किया गया है, ग्रहों की श्रेणी से निकाल दिया गया है। सम्मिलित रूप से नार्देन के नाम से पहचाने जाने वाले देश हैं आइसलैंड, नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क तथा फिनलैंड। प्रकाशीय यंत्र नेफोमीटर द्वारा किसका मापन किया जाता है? मेघों की दिशा एवं गति की। मेघों की दिशा एवं गति की। अगला पॉइंट है यूरोप से ऑस्ट्रेलिया जाने के लिए, यूरोप से ऑस्ट्रेलिया जाने के जाने वाले जलयान पछुआ हवाओं के अनुकूलन के कारण Cape of head Cape of Good Hope मार्ग से गुजरते हैं। स्वेज नहर जल मार्ग, कौन से नहर जल मार्ग? स्वेज नहर जल मार्ग गुजरते हैं। अगला पॉइंट, कोंकण रेलवे किन राज्यों से गुजरती है? महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटक से। पीर पंजाल, बुंदील पीर तथा बनिहाल किस पर्वत श्रेणी के प्रमुख दर्रे हैं? पीर पंजाल जम्मू कश्मीर श्रेणी का प्रमुख दर्रा है। राजस्थान स्थित मरुस्थल नाम से जाना जाता है थार का मरुस्थल। भारत कितने अक्षांशों एवं देशांतरों के मध्य स्थित है? आठ अंश चार मिनट उत्तरी अक्षांश से सैंतीस अंश छह मिनट उत्तरी अक्षांश एवं अड़सठ अंश सात मिनट पूर्वी देशांतर से सत्तानवे अंश पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य। केटू गॉडविन आस्टिन, आस्टिन किस पर्वत श्रृंखला की उच्च सर्वोच्च चोटी है? तो ये है काराकोरम। काराकोरम पर्वत श्रृंखला की सबसे सर्वोच्च चोटी केटू गॉडविन आस्टिन आती है, जैसे कि भारत की सबसे ऊंची चोटी में भी इसका नाम आता है। नीलगिरी और अन्ना अन्नामलाई के बीच स्थित दर्रा जो केरल और तमिलनाडु को मिलाता है पालघाट। रामेश्वरम किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु में। रुद्रप्रयाग किन नदियों के संगम पर स्थित है? अलकनंदा और मंदाकिनी के संगम पर। टिहरी बांध परियोजना से निर्मित जलाशय का क्या नाम है? स्वामी राम तीर्थ सागर। एनीमोमीटर यंत्र से क्या नापते हैं? हवा की गति। फिलीपींस द्वीप के पास विश्व का सबसे गहरा गर्त स्थित है, इसका क्या नाम है? मेरियाना ट्रेंच। कई मरतबे ये आपसे आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, मेरियाना ट्रेंच। नदी मार्ग में जलप्रपातों का मिलना नदी अपरदन चक्र की किस अवस्था का द्योतक है? युवा अवस्था का। किसका है मित्र? युवा अवस्था का। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। अगला पॉइंट आपके सामने है, टोम्बोलो नामक स्थलाकृति का निर्माण किसके द्वारा होता है? सागरी लहरों द्वारा। पृथ्वी का अंतरिम स्वर्ग किस द्वीप को कहा जाता है? इंडोनेशिया को। भूमध्य सागरी क्षेत्रों में पेड़ों पर चढ़ी लताओं को क्या कहा जाता है? लियाना। सोवा राय पहाड़ी किन दो नदियों के बीच स्थित है? कावेरी और पेन्नार के बीच। जवाहर सुरंग नाम किस प्राकृतिक दर्रे का दिया गया है? बनिहाल दर्रे का। अगले पॉइंट, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। मछलियों का अध्ययन, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अच्छा है। मछलियों का अध्ययन भूगोल किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है?
इक्थियोलॉजी के अंतर्गत। जस्ता के लिए प्रसिद्ध जावरा खाने किस राज्य में स्थित है? राजस्थान में। पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणियों का मिलन कहाँ होता है? पलनी पहाड़ियाँ में। विक्टोरिया झील किन अफ्रीकी देशों के मध्य स्थित है? तंजानिया, कीनिया और युगांडा के मध्य। कुंदेर कुंदेर मुख लौह इस्पात योजना किस राज्य से संबंधित है? कर्नाटक राज्य से। भारत का आधुनिकतम बंदरगाह है न्यावा सेवा। न्यावा सेवा ये भारत का आधुनिकतम बंदरगाह है। अगला पॉइंट है, जम्मू कश्मीर स्थित काला कोट किस खनिज के लिए जाना जाता है? कोयला के लिए। किसके लिए जाना जाता है फ्रेंड्स? कोयला के लिए। अगले पॉइंट की तरफ, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। ब्यूनस आयर्स किस नदी के तट पर स्थित है? ला प्लाटा नदी के तट पर। विश्व की सबसे बड़ी मैंगनीज खान अमापा किस देश में स्थित है? ब्राजील में। कनाडियन नेशनल रेल मार्ग कहाँ से कहाँ तक जाता है? हैलीफैक्स से वैंकूवर तक। यूरोप का गर्म कंबल उपनाम किस जलधारा को दिया गया? गल्फ स्ट्रीम को। भारत के स्थलाकृति मानचित्र टोपोग्राफिकल मैप्स किसके द्वारा बनाए जाते हैं? सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा। किसके द्वारा बनाया जाता है फ्रेंड्स? सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा। अगले पॉइंट, अगले प्रश्न की तरफ रुख कर जाते हैं। किस राज्य में सड़कों की लंबाई सर्वाधिक है? महाराष्ट्र में। समुद्र पर चांदी पार चांदीपुर आंसी किस बात के लिए जाना जाता है? मिसाइल टेस्टिंग रेंज के लिए। ब्रॉड गेज लाइन में रेल पटरियों के बीच की दूरी जो होती है 1.676 मीटर होती है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये एनटीपीसी के एग्जाम में पूछा है। हिंदुस्तान एंटीबायोटिक प्लांट स्थित है ऋषिकेश में। किस राज्य का 90% से अधिक क्षेत्र वनाच्छादित है? अरुणाचल प्रदेश का। चंबल नदी किन राज्यों से होकर बहती है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और राजस्थान। सतपुड़ा और विंध्याचल पर्वत श्रेणियों के बीच में होकर कौन सी नदी बहती है? नर्मदा नदी। कौन सी नदी बहती है फ्रेंड्स? नर्मदा नदी। इसके बाद है सोन नदी के पूर्व स्थित पठार कहलाता है छोटा नागपुर का पठार। पुलीकट एक वलया का लैगून झील है, इसे समुद्र से अलग करने वाली द्वीप का क्या नाम है? श्री हरिकोटा। कौन सा है? श्री हरिकोटा से इसको क्या किया जाता है? अलग करते हैं। अगले पॉइंट की तरफ, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। डॉल्फिन नोज चट्टान के पीछे कौन सी बंदरगाह स्थित है? विशाखापट्टनम। झेलम नदी का उद्गम पीर पंजाल श्रेणी के किस स्थान पर स्थित है? वेरीनाग। कुंदमुख कुद्रेमुख लौह अयस्क का निर्यात करने वाला प्रमुख बंदरगाह है न्यू मंगलोर। बुशमैन व खिरगीज मुख्यतः क्रमशः कहाँ पाए जाते हैं? बुशमैन कालाहारी रेगिस्तान में, खिरगील मध्य एशिया में। द ग्रेट ओशन ट्रेडमार्क किस महासागर में होकर गुजरता है? अटलांटिक महासागर में। कहाँ? अटलांटिक महासागर में। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ जाते हैं।
आइए अगला पॉइंट आपकी स्क्रीन पर है। क्रीट से क्रीटेसियस क्रीटेसियस युग में स्थल के दो भाग थे। उत्तरी ध्रुव के पास का स्थल भाग लॉरेशियस लैंड कहलाता था, दक्षिणी भाग क्या कहलाता था? गोंडवाना लैंड। चिल्का झील किस प्रकार का झील है? लैंगूर झील। मालागासी, सोकोत्रा सोकोत्रा, जंजीबार और कोमोरा किस महासागर के द्वीप हैं? हिंद महासागर के। गल्फ स्ट्रीम गर्म जलधारा तथा लेब्राडोर की ठंडी जलधारा का मिलन स्थान न्यूफाउंडलैंड में। विश्व के तीन प्रमुख मौसम केंद्र बताइए, मेलबोर्न, मॉस्को तथा वाशिंगटन। इसके बाद है महोगनी, रोजवुड, आयरनवुड, सोडारसुरु, एवोनो इत्यादि वृक्ष कहाँ पाए जाते हैं? तो ये सभी वृक्ष उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन में पाए जाते हैं। आगे उठा देते हैं इस प्रश्न को। हिमाचल प्रदेश में चिनाब नदी किस नाम से जानी जाती है? तो देखिए हिमाचल प्रदेश में चिनाब नदी को चंद्रभागा के नाम से जाना जाता है। एशिया की प्रसिद्ध ट्रांस ट्रांस साइबेरियन रेलवे का विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? लेनिनग्राड से लेकर के व्लादिवोस्टक तक। सामान्य सूर्य ताप की अवधि प्राप्त करने वाले स्थानों को मिलाकर खींची जाने वाली रेखा को क्या कहते हैं? आइसोहेल। आइसोहेल 30 अंश से 35 अंश अक्षांशों के मध्य दोनों गोलार्धों के उच्च दाब क्षेत्र को क्या कहा जाता है? अश्व अक्षांश। अश्व अक्षांश का मतलब क्या होता है? हॉर्स लैटिट्यूड के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से? हॉर्स लैटिट्यूड के नाम से जाना जाता है। अगला पॉइंट है अश्व अक्षांश से डोल्ड्रम की तरफ बहने वाली हवाएं क्या कहलाती हैं? व्यापारिक पवनें, ट्रेड विंड्स। चंबल नदी का बीहड़ क्षेत्र किस पठार में स्थित है? मालवा पठार में। मिट्टी की अम्लीयता या क्षारीयता का मापन हाइड्रोजन आयन के आधार पर किया जाता है, जिसे कहते हैं पीएच मान। रसदार फलों के लिए प्रसिद्ध वन क्षेत्र कौन सा है? भूमध्य सागरीय वन क्षेत्र। भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ स्थित है? अंडमान में। गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा के ज्वरीय वनों को क्या कहा जाता है? सुंदर वन डेल्टा के नाम से जाना जाता है। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ जाते हैं। मक्का का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश संयुक्त राज्य अमेरिका। मत्स्य उत्पादन की दृष्टि से भारत का कौन सा तट अधिक महत्वपूर्ण है? पश्चिमी तट। पिन कोड संख्या के आखिरी तीन अंक क्या सूचित करते हैं? डाक कार्यालय के वितरण क्षेत्र को। किसको? डाक कार्यालय के वितरण क्षेत्र को प्रदर्शित करते हैं। ये आप जानते रहिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अच्छा पॉइंट है, आपसे पूछा जा सकता है। विक्टोरिया झील किन अफ्रीकी देशों के मध्य स्थित है? तंजानिया, कीनिया और जायरे में। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ेंगे। अगला पॉइंट क्या करा है? हवाई द्वीप समूह किस महासागर में स्थित है? प्रशांत महासागर। भोजपत्र किस प्रकार के वन का प्रमुख वृक्ष है? समशीतोष्ण पर्णपाती वन। रेजिन तथा तारपीन जो चीड़ के वृक्षों से प्राप्त होता है, इनका उपयोग किया जाता है पेंट, वार्निश, कीटनाशक तथा सेल्यूलोज निर्माण में। मध्य प्रदेश का शिवपुरी राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है? विभिन्न प्रजातियों के पक्षियों के लिए। मुंबई तथा दिल्ली की दूरसंचार व्यवस्था का संचालन किसके द्वारा किया जाता है? Mahanagar telephone Nigam limited A T N L द्वारा, ए टी एन एल द्वारा। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ जाएंगे। अगला पॉइंट आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। कह रहा है कि सौंदर्य प्रसाधन उद्योगों में व्यापक रूप से प्रयोग किया जाने वाला मसाला कौन सा है? हल्दी। भारत में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है? मासिन राम। उष्णकटिबंधीय लंबी घासों वाली वनस्पति को क्या कहते हैं? समाना। पेडोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? मिट्टी का। पेडोलॉजी के अंतर्गत मिट्टी का अध्ययन किया जाता है। मिट्टी के कटाव, भू अपरदन को किसके द्वारा रोका जा सकता है? मिट्टी का अपरदन या आच्छादन बनाने के लिए पौधा उगा करके उसका अपरदन क्या किया जा सकता है? रोका जा सकता है। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला पॉइंट, अगला प्रश्न, भारत में पहली, पहला ऊनी कपड़े का कारखाना अठारह सौ छिहत्तर में लाल इमली के नाम से खोला गया कानपुर में। इदुक्की जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? केरल में। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? उत्तर प्रदेश में। नैन्सी किस देश का प्रमुख औद्योगिक नगर है? फ्रांस का। भारत को कितने पिन कोड जोन या क्षेत्र में बांटा गया है? आठ। कोटोपैक्सी ज्वालामुखी किस पर्वत श्रेणी तथा किस देश में स्थित है? एंडीज पर्वत श्रेणी इक्वेडोर में। वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगले पॉइंट की तरफ, अगले प्रश्न की तरफ रुख करते हैं। तस्मानिया द्वीप किस देश महाद्वीप के पास स्थित है? ऑस्ट्रेलिया के दक्षिण में। तीस्ता नदी किस बृहत नदी व्यवस्था के अंतर्गत है? ब्रह्मपुत्र। बांग्लादेश में गंगा नदी को किस नाम से जाना जाता है? पद्मा नदी के नाम से। कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? उत्तरांचल राज्य में। कुप-, कप-, कुपड़ा जल विद्युत परियोजना किस राज्य में है? तमिलनाडु में। विश्व मौसम संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? जेनेवा में। शेरशाह सूरी द्वारा निर्मित ग्रांड ट्रंक रोड पूर्व में किन दो दो स्थानों को अंत में जोड़ती है? कलकत्ता और पेशावर को। ग्रेनाइट की गणना किस प्रकार की चट्टानों में की जाती है? प्लूटोनिक चट्टानों में। प्लूटोनिक चट्टानों में। इसके बाद है दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप का कौन सा देश क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा है? ब्राजील। गुजरात में बड़ोदरा क्षेत्र की मोतीपुर खान से कौन सा पत्थर निकाला जाता है? सफेद संगमरमर। गंगा नदी कहाँ से कहाँ तक नौगम में है? इलाहाबाद से हल्दिया तक, जैसा कि आपको पता है इलाहाबाद का नाम बदल करके अब प्रयागराज कर दिया गया है। एक प्रश्न मैं आपसे पूछ लेता हूं, इलाहाबाद तो पहले प्रयागराज का नाम ही था लेकिन बदल गया था, अभी ये दोबारा से योगी राज में इलाहाबाद का नाम बदल करके प्रयागराज रखा गया है। एक करंट का क्वेश्चन बन सकता है, तो आप बताइए कमेंट करके प्रयागराज कब रखा गया, आप जल्दी से आप कमेंट करके बताइए। इंद्रावती किस नदी की सहायक नदी है? गोदावरी की। भूताप ऊर्जा पर आधारित मन-, मनीकरण ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थित है? हिमाचल प्रदेश। भारत में मौसम चित्र बनाने का मुख्य कार्यालय कहाँ स्थित है? पुणे में। किन ग्रहों और सौरमंडल के आंतरिक ग्रहों को संज्ञा दी जाती है? बुध, शुक्र, पृथ्वी तथा मंगल। ये ग्रह अभी आया हुआ था ये प्रश्न, वहां से फिर से दोबारा से आपकी स्क्रीन पर आ चुका है।
चलिए अगला पॉइंट, एशिया का मृत सागर डेड सी किस प्रकार की घाटी का उदाहरण है? रिफ्ट घाटी। विक्टोरिया झील किन अफ्रीकी देशों के मध्य स्थित है? तांजानिया, तांजानिया, कीनिया और जायरे। भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून का समय क्या है? जून से लेकर के सितंबर तक। प्राकृतिक बांध जो उच्च घाटी में पाए जाते हैं उसे क्या कहा जाता है? तटबंध। किस नाम से जाना जाता है भैया? उसे तटबंध के नाम से जाना जाता है। अगला पॉइंट, गंगा नदी के दो प्रमुख स्रोत बताइए, भागीरथी और अलकनंदा। लेंसडाउन हिल स्टेशन किस राज्य में स्थित है? उत्तरांचल में। शिव समुद्रतम का जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? कावेरी में। गुजरात की कौन सी डेयरी विश्व में विख्यात है? अमूल। और आज का अंतिम प्रश्न रखते हैं, अरब सागर व बंगाल की खाड़ी में विख्यात है पाक स्ट्रेट। पाक स्ट्रेट ये अरब सागर व बंगाल की खाड़ी में विख्यात है। तो आशा करते हैं कि सारे पॉइंट्स आपने बहुत अच्छे से ध्यान दे करके सुने होंगे। ये वन लीनियर क्वेश्चन आंसर हैं, बाकी जो है इन पे बहुत अच्छे से डिस्कशंस के साथ भी हम आपके बीच में चर्चा करते रहेंगे। ओके फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। Thanks for watching, all the best, best luck all of you, take care.